नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedicalGuru यूट्यूब चैनल पर। आज हम Candifem Vaginal Tablet के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Candifem Vaginal Tablet का मुख्य उपयोग योनि में फंगल इन्फेक्शन होने की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस टैबलेट के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह टैबलेट कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस टैबलेट के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस टैबलेट से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखिए। मेयर ऑर्गेनिक्स कंपनी की छः वजाइनल टैबलेट की यह स्ट्रिप आपको एक सौ बयालीस रुपये में डॉक्टर के पर्चे पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट के बारे में। Candifem Vaginal Tablet में मिकोनाजोल I P सौ एम जी और ओर्निडाजोल I P पाँच सौ एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद मिकोनाजोल यह एक एंटी फंगल दवा है। यह फंगस के सेल मेम्ब्रेन को नष्ट करके कवक यानी कि फंगस के विकास को रोकता है और मारता है। और साथ ही ओर्निडाजोल यह एक एंटीबायोटिक दवा है जो इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया को खत्म करता है। बात करते हैं इस टैबलेट के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग योनि में फंगल इन्फेक्शन होने की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है और साथ ही vaginal yeast infection, vaginal candidiasis, vaginal thrush, bacterial infection और साथ ही Bacterial Vaginosis की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। और साथ ही यदि किसी महिला को योनि में जलन, खुजली, दर्द और वाइट डिस्चार्ज भी होता हो तो उस कंडीशन में भी यह टैबलेट बहुत फायदेमंद होती है। बात करते हैं इस टैबलेट से होने वाले साइड इफेक्ट। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट्स महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस टैबलेट से आपको इस्तेमाल वाली जगह पर रिएक्शन आना और साथ ही डायरिया, मिचली आना, उल्टी, पेट में दर्द, भूख में कमी, चक्कर आना, सिर दर्द और रैश यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह टैबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करिए ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस टैबलेट का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर ले, उसके बाद इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। बात करते हैं इस टैबलेट के dose के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस टैबलेट का dose आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस टैबलेट का dose अलग हो सकता है, इसलिए इस टैबलेट का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। महिला इसे रात को सोते समय एक टैबलेट वजाइना के अंदर रखकर इसका इस्तेमाल कर सकती है या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार भी इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको यह video पसंद आया हो तो video को लाइक करिए और MedicalGuru चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।